नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। केरल के एक मामले ने पूरे देश को फिलहाल चौंका दिया है। मामला सामने आया है दिमाग को खाने वाला अमीबा, यानी कि जिसको बोला जा रहा है brain eating amoeba, जिसके चलते एक व्यक्ति की मौत हुई है केरल के अंदर। आज के इस सेशन में हम जानेंगे कि ये खतरनाक अमीबा जो है क्या होता है, किस प्रकार से ये लोगों को इन्फेक्ट करता है, कितना खतरा है, यदि कोई इससे इन्फेक्ट होता है तो क्या उसका इलाज संभव है या नहीं, एक्सपर्ट्स की क्या राय है और किस प्रकार से ये केस सामने आया है। तो चर्चा करते हैं। तो न्यूज़ आप देखते हैं, Kerala teenager dies of lethal brain eating amoeba. Brain eating amoeba के कारण इसकी बच्चे की एक की मृत्यु हो गई, टीनेजर की। आप जानते हैं अमीबा, अमीबा जो है असल में एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनिज्म होता है, यानी कि इसके अंदर एक सिंगल सेल होता है और इसका कोई अपना शेप नहीं होता है। शेप जो है ये अपना चेंज कर लेता है। जब आप कभी अपने स्कूल वगैरह में पढ़े होंगे तब साइंस की प्रोजेक्ट वगैरह के अंदर आपने कभी अमीबा को बनाया होगा, तो उसको आप किसी भी प्रकार से बना सकते हैं। उसके अंदर जो है एक सिंगल सेल दिखाना होता है और उसको दो चार डॉट लगा देते हैं, तो यही जो है अमीबा कहलाता है, क्योंकि इसका कोई अपना शेप नहीं होता है। अब जो खबर आई है कि इस अमीबा के चलते मौत हो रही है लोगों की, तो क्या है मामला समझने का प्रयास करते हैं। अब 15 ईयर ओल्ड बॉय, 15 साल का एक बच्चा केरला के अलापुझा जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ का, अलापुझा जो जिला है, उसके अंदर उसकी मृत्यु हुई है due to rare infection caused by Naegleria fowleri और brain eating amoeba. अब ये जो brain eating amoeba है इसी को बोला जा रहा है नेगलेरिया फोलेरी। इसकी वजह से 15 साल के एक बच्चे की मृत्यु हुई है। क्या हुआ था इसको, एक हफ्ते से इसको हाई फीवर, तेज बुखार था and rapid deterioration in his vitals, और इसके जो शरीर के अंग थे वो लगातार काम करना धीरे-धीरे बंद कर रहे थे, क्योंकि दिमाग को एक अमीबा जो है वो डैमेज कर रहा था लगातार। He used to take bath in stream near his home. उसके घर के बराबर में एक जो नदी टाइप की बहती थी, एक तालाब वगैरह जो स्ट्रीम थी, उसके अंदर ये नहाया करता था। The likely source of amoeba. बड़ा प्रश्न है कि कैसे इसकी बॉडी के अंदर ये अमीबा पहुंचा जो कि इसके दिमाग को इन्फेक्ट कर गया। तो ये जो है नहाता था अपने घर के बराबर में एक स्ट्रीम में, चांसेस हैं कि वहीं से अमीबा जो है पहुंचा हो इसके दिमाग के अंदर। Which is known to thrive in any natural environment. अब ये अमीबा जो है किसी भी नेचुरल एनवायरनमेंट के अंदर होता है, particularly in warm water habitat, जहां पर पानी गर्म होता है और साफ होता है, मतलब मीठा पानी और हल्का सा जब गर्म वार्म हो जाता है वो, उसके अंदर इसके पनपने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। However it doesn't survive in saline conditions. ये जो अमीबा है वो सेलाइन कंडीशंस यानी कि खारे पानी के अंदर ये पैदा नहीं होता है, and hence not found in sea water, समुद्र के अंदर ये नहीं पाया जाता है। It survives on bacteria found in the sediments in lakes and rivers. Lakes और रिवर्स के अंदर जो सेडिमेंट्स जमा हो जाते हैं उनके अंदर ये पनप जाता है, जिसके कारण ये मृत्यु हुई है। कहाँ हुई है तो केरला का यदि आप मैप देखते हैं तो ये जो डिस्ट्रिक्ट आपको दिखाई देता है, ये काफ़ी चर्चित रहता है केरला के अंदर, जिसका नाम है अलापूजा डिस्ट्रिक्ट। क्योंकि तमाम जो जैसे कि आपने खबर पढ़ी होगी कि सबसे पहले कोविड जो है इंडिया के अंदर कहाँ पर आया था, तो केरल राज्य के अंदर सबसे पहले कोविड ने डिस्ट्रिक्ट दस्तक दी थी। तो केरल के अंदर लगातार ऐसी घटनाएँ देखने को हमें मिलती हैं, जिस प्रकार से कोई नया काम यदि मेडिकल की कोई नई बीमारी वगैरह हो रही है तो वो केरला के अंदर होती है। तो यहाँ जो डिस्ट्रिक्ट है इसके अंदर सबसे पहले ये देखने को मिला है। According to experts Naegleria fowleri has existed for long time in nature. Nature के अंदर काफ़ी लंबे समय से ये बैक्टीरिया यानी कि अमीबा रहता है, बट केसेस और इन्फेक्शन आर एक्सट्रीमली रेयर. इसके जो इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं या केस होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा रेयर होते हैं, बहुत कम चांस होते हैं कि वो आपको इन्फेक्ट कर दे। लेकिन इन्फेक्शन इतना खतरनाक होता है कि इससे बचना जो है लगभग लगभग नामुमकिन ही हो जाता है। लास्ट दिसंबर, पिछले साल दिसंबर की बात है, a 50 year old South Korean man, South Korean का एक, कोरिया का एक व्यक्ति था फ्लोरिडा के अंदर, इसको सेम इन्फेक्शन हो गया था। अब ये हैं doctor P N Ranjan, senior consultant हैं न्यूरोलॉजी के एट इंद्रप्रस्थ अपोलो हॉस्पिटल्स नई दिल्ली के अंदर। इनके द्वारा बताया गया है the exact reason for an infection is not fully understood, कि इस इन्फेक्शन के जो एग्जैक्ट रीजंस हैं उनको अभी तक नहीं समझा जा समझा समझा है। However warm water temperatures particularly during the summer month, जो गर्मी के महीने होते हैं, फिलहाल जो महीने चल रहे हैं उनके अंदर गर्म पानी यानी कि वार्म वाटर जो है वो हो जाता है लगभग सभी पॉन्ड्स, लेक्स, स्ट्रीम्स वगैरह के अंदर। Create favourable conditions for the amoeba's growth. अब ये जो सिचुएशन है समर मंथ के अंदर वो अमीबा की ग्रोथ के लिए अच्छी कंडीशंस कर देती हैं। And such conditions are not rare in India. India के अंदर ऐसी कंडीशंस की क्या कमी है? बिल्कुल नहीं है। गर्मी के महीने जो इंडिया के अंदर होते हैं उनके अंदर पानी आसानी से गर्म हो जाता है और ये बैक्टीरिया या कहें अमीबा जो है वो पनपने लगता है। What is Naegleria fowleri? अब ये है क्या? Naegleria fowleri commonly known as brain eating amoeba, इसको कॉमनली brain eating amoeba कहते हैं। Is a single cell organism found in warm fresh water environment such as lakes. Lakes के अंदर ये पाया जाता है, हॉट स्प्रिंग्स जो होती हैं, गर्म पानी की जो धाराएं होती हैं उनके अंदर ये पाया जाता है। And even in poorly maintained swimming pools, जो स्विमिंग पूल्स होते हैं जिनका अच्छी तरह से रखरखाव नहीं किया जाता है उसके अंदर भी इनके पनपने के चांसेस रहते हैं। इट इज़ सो स्मॉल, जब ये सिंगल यूनिसेलुलर होता है तो बिना माइक्रोस्कोप के माइक्रोस्कोप के इसको देखना पॉसिबल नहीं होता है और ये इन्फेक्ट कर देता है। इन वेरी रेयर इंस्टेंसेस, बहुत ज़्यादा कम केस ऐसे होते हैं, Naegleria fowleri has been found in swimming pool. Swimming pool के अंदर बहुत कम चांस होते हैं इसके मिलने के, जैसे कि स्विमिंग पूल है या फिर स्प्लैश पैड हैं, सर्फिंग पार्क्स हैं और अदर रिक्रिएशनल वेन्यूज। जैसे कि आप यदि कभी जाते हैं वाटर पार्क के अंदर, आप एंजॉयमेंट करने जाते हैं वाटर पार्क में, तो उसके अंदर क्या ये हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है, अगर उसको पुअरली मेंटेन किया जा रहा है तब। यदि उसको मेंटेन अच्छे से किया जा रहा है, क्लोरीन वगैरह पानी के अंदर मिलाई जा रही है लगातार, तब जो है इसके चांसेस नहीं होते हैं।
The amoeba enters the body, body में एंटर ये कैसे करता है? तो ये करता है नोज के थ्रू, नाक के तहत। आप जब नाक के अंदर आपके जब पानी जाता है तो नाक के सहारे ये आपकी बॉडी के अंदर एंटर करता है और सीधे ब्रेन के अंदर ये चला जाता है और ब्रेन के जो टिश्यूज होते हैं उनको बर्बाद करना, नष्ट करना शुरू ये कर देता है। It grows best in at temperatures above 46 degree Celsius. 46 degree से ऊपर का यदि टेम्परेचर होता है तो सबसे अच्छी ग्रोथ इसकी तभी होती है। हालांकि ऐसा नहीं है कि इससे थोड़े कम टेम्परेचर में नहीं हो सकता है, ये हो सकता है 40 डिग्री से ऊपर वाले टेम्परेचर फेवरेबल कंडीशंस पैदा कर देते हैं, लेकिन 46 डिग्री से ऊपर वाला जब टेम्परेचर होता है तब ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो करता है। Warm water temperatures particularly during the summer month, जो गर्मी के महीने हैं उनमें होता है। क्रिएट फेवरेबल कंडीशंस, गर्मी के महीने इनके लिए बहुत अच्छी कंडीशन बना देते हैं। पुअरली मेंटेन्ड स्विमिंग पूल, जैसे कि हमने बात कर ली। एक्टिविटीज़ लाइक डाइविंग, यदि डाइविंग करते हैं आप, jumping into warm fresh water bodies, अब फ्रेश वाटर बॉडीज़ के अंदर ही होगा क्योंकि सलाइन वाटर के अंदर ये नहीं होता है, समुद्र के खारे पानी में ये नहीं होगा। Can force, जब आप जंप करते हैं, कोई डाइविंग करते हैं तो आपकी नाक के अंदर ये पानी जो है फोर्स हो सकता है, जिसके चलते ये आपके नाक के सहारे आपके दिमाग तक पहुंच सकता है। Can it also spread from one person to another, क्या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के तक ये पहुंच सकता है? जैसा कि हमने देखा था कोविड के केस में, कोविड के अंदर एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को कोविड हो रहा था, तो क्या ये भी हो सकता है? तो इसका जवाब है नहीं, ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक नहीं होता है। It is important to note that Naegleria fowleri injects does infection does not spread from person to person, person to person infect नहीं होते हैं बिल्कुल भी। Nor does it manifest symptoms when contracted with other forms, मतलब किसी भी प्रकार से यदि दूसरी तरह से ये इन्फेक्ट आपकी शरीर से टच होता है फिर भी सिम्टम्स देखने को नहीं मिलते हैं। The infection is primarily associated with warm fresh water, warm fresh water से ही मेनली एसोसिएटेड रहता है ये, specially during hot summer. Therefore they usually flourish between July and September. जुलाई से लेकर सितंबर का महीने में ये सबसे अच्छे ग्रो करते हैं। और फिलहाल जो हम मंथ की बात करें तो हमारा मंथ चल रहा है जुलाई, और इसी के अंदर केरला में ये दुखद घटना हमें देखने को मिली। व्हाट प्रिवेंशन मेजर्स, किस प्रकार से इससे बचा जा सकता है, प्रिवेंटिव मेजर्स क्या लिए जाएं? Preventive measures such as avoiding warm fresh water body, जो वार्म फ्रेश वाटर बॉडीज हैं उनको अवॉइड कर दिया जाए। विद इनएडुकेट क्लोरिनेशन, यदि क्लोरिनेशन हो रहा है उनका फिर तो ठीक है, यदि क्लोरिनेशन नहीं हो रहा है फिर उसको अवॉइड किया जाए। स्विमिंग पूल वगैरह जो है उनका अच्छी तरह से ख्याल रखा जाए कि उनका care time to time maintenance हो, उनके अंदर क्लोरीन वगैरह मिलाया जाए। एंड और दूसरा क्या हो सकता है, using sterile water for nasal cleansing rituals can help reduce the risk of contracting Naegleria fowleri. मतलब कुल मिलाकर यदि आप नहाते हैं किसी वार्म वाटर बॉडी में, उसके बाद स्टेराइल वाटर से आप अपनी नाक को अंदर तक अच्छी तरह से साफ करते हैं तो चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। यदि एंट्री करने वाला भी हो फिर दिमाग को पहुंचने से पहले ही उसको ख़त्म किया जा सकता है। सबसे ज़्यादा रिस्क किसको रहता है इन्फेक्ट होने का? तो human body is generally vulnerable to Naegleria Following, मतलब आराम से ह्यूमन बॉडी के अंदर ये एंटर कर जाता है। Although anyone can be affected, कोई भी इससे अफेक्ट हो सकता है। Certain factors can increase vulnerability, कुछ फैक्टर्स ऐसे हैं जो वल्नरेबिलिटी को बढ़ा सकते हैं, such as weakened immune system. यदि किसी व्यक्ति का इम्यून सिस्टम जो है, रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो थोड़ी सी ढीली है तो उसको ये जल्दी इफेक्ट कर देता है। आ हिस्ट्री ऑफ नेजल और साइनस इशू, यदि नाक से संबंधित कोई बीमारी है, फेफड़ों से संबंधित बीमारी है तो ये जल्दी इफेक्ट करता है। और activities that involve exposure to warm fresh water, सबसे बड़ी बात जो इसमें निकल कर आती है वो वार्म फ्रेश वाटर की ही निकल कर आती है। How do you know you are infected, इसके लक्षण क्या हैं, सिम्टम्स क्या हैं। Once in the brain it causes a condition like primary amoebic, ये जो पी ए एम नाम की सिचुएशन है ये जब एक बार ये बना देता है, this affects the brain by causing inflammation and destruction of brain tissue. आपके दिमाग के अंदर, सिर के अंदर जलन का अनुभव होता है, ये इसकी सबसे बड़ी पहचान है। दिमाग के अंदर जलन होती है, इन्फ्लेमेशन होता है and destruction of brain tissue, brain के जो टिश्यूज हैं वो धीरे धीरे खत्म होने शुरू होते हैं। The symptoms usually appear within a week of infection, लगभग एक हफ्ते बाद आपको ये सिम्टम्स दिखाई देते हैं। इंक्लूड सीवरेज हेडेक, सिर में दर्द, फीवर होता है, nausea, vomiting, stiff neck, confusion, seizure and hallucination. मतलब दिमाग से संबंधित जो बीमारियां होती हैं, पागलपन वगैरह टाइप के, हालांकि पूरा पागलपन इसको नहीं बोला जा सकता, शुरुआती जो लक्षण होते हैं चीज़ों को भूलना, हेलुसिनेशन होना, ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो होनी शुरू होती हैं। एक हफ्ते के बाद ये लक्षण दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। एज द इन्फेक्शन प्रोग्रेस, जैसे जैसे इन्फेक्शन जो है वो प्रोग्रेस करता है, patient can slip into coma, patient जो है वो कोमा में जा सकता है, अल्टीमेटली डेथ। जो परिणाम स्वरूप, परिणाम क्या होता है उस कोमा का, वो होता है death. The amoeba's ability to rapidly destroy brain tissue makes it highly lethal infection. इसकी जो एबिलिटी है दिमाग के टिश्यूज को बर्बाद करने की, इसको बहुत खतरनाक ये बना देती है। Prompt medical interventions is crucial but even with treatment the survival rate is low. हालांकि इसको पता यदि चल भी जाता है उसके बाद भी आपका सर्वाइवल, किसी व्यक्ति को यदि इन्फेक्शन होता है और उसको पता चल जाता है कि हाँ मेरे को, मेरे अंदर ये अमीबा जो है एंटर कर चुका है, उसके बाद भी जो सर्वाइवल रेट है वो काफ़ी कम रहता है, बचने के चांस बिल्कुल ना के बराबर रहते हैं। कितने रहते हैं? लगभग 90% चांसेस हैं कि व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। Brain eating amoeba can be fatal with a recorded death rate of 97%। जितने भी लोगों को अब तक इसका इन्फेक्शन हुआ है उसमें से 97% लोगों की मृत्यु हुई है। The chances of survival from this infection are unfortunately low, बहुत ही ज़्यादा लो चांसेस रहते हैं अगर ये होता है इससे बचने के। Despite the best medication interventions including, ये सारी की सारी जो दवाएं हैं वो हैं जो कि इसके क्योरिनेशन में काम आती हैं, हालांकि चांसेस कम रहते हैं। अर्ली डायग्नोसिस, यानी कि यदि आपको पहले ही पता चल जाए, जल्दी पता चल जाए कि ऐसा कुछ हुआ है, and prompt initiation of treatment are crucial, but even then the प्रोग्नोसिस रिमेन्स ग्रिम, मतलब हमेशा जो है वो सिचुएशन ऐसी ही रहेगी, बचने के चांसेस लो रहेंगे, चाहे पहले पता चल जाए या फिर बाद में पता चल जाए। ट्रीटमेंट किस प्रकार से किया जाएगा, दवाएं जो है इधर लिखी हुई हैं। The US based Centers for Disease Control recommends treatment with combination of drugs. तमाम तरह के ड्रग्स बताए गए हैं जिसके माध्यम से ये हो सकता है। आगे अगर बात करें, these drugs have been used to treat patient who survive. अब ये जो तमाम दवाएं यहाँ पर आपके सामने लिखी हुई हैं, हालांकि इनके नाम से कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के किसी भी प्रकार की कोई दवाई नहीं लेनी चाहिए, इसीलिए ये दवाई यहाँ पर व्यर्थ है। These drugs have been used to treat patients who survived. अब जो लोग बचे हैं इससे, जो निकल कर आए हैं इसके चंगुल से, उनको यूज़ करने में ये दवाएँ जो है काम आई थी, जिनमें से मीटेफोसिन नाम की जो दवा है वो सबसे नई है इस कैटेगरी के अंदर। It has been shown to kill Naegleria fowleri in laboratory and has been used to treat these survivors. और ये सर्वाइवर्स जो हैं इनको ट्रीट करने में इस दवा का उपयोग हुआ था। उम्मीद है साथियों पूरा सेशन आपको अच्छी तरह से पसंद आया हो, समझ में आया हो, अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।